आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, यह दर्शाइए कि किसी ठोस की आयताकार शीट का क्षेत्र प्रसार गुणांक क्या होता है? DeltaA के बटे में ए के बटे में DeltaT, इसके रैखिक प्रसार गुणांक alpha का दुगना होता है। प्रश्न के अनुसार मान लिया जाए तो माना जाए कि प्रारंभ में शून्य डिग्री सेल्सियस पर यह क्या था दोस्तों, कोई आयताकार शीट थी और इस आयताकार शीट की लंबाई प्रारंभ में कितने पे? ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर जो लंबाई थी वह एल नॉट थी और इसी स्थिति में यहाँ पर इसकी चौड़ाई कितनी थी? बी नॉट थी। परंतु क्या हुआ, जब इसका तापमान शून्य डिग्री सी से कितना बढ़ा दिया गया है, टी डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया है, तो अब इसकी लंबाई जो है उसमें क्या हो गई है, वृद्धि हो गई है और चौड़ाई में भी क्या हो गई है, कुछ वृद्धि हो गई है। ठीक है, तो मान लेते हैं टी डिग्री सेल्सियस पे जो इसकी अब लंबाई है वो कितनी हो गई है, एल डैश हो गई है, तथा इसकी चौड़ाई कितनी मान ली जाए कि बी डैश हो गई है। ठीक है, तो इस स्थिति में रैखीय प्रसार गुणांक जो दिया जाता है वह किससे दिया जाता है, वह होता है alpha बराबर से लंबाई में वृद्धि। तो लंबाई में वृद्धि मतलब L dash minus L naught के बटे में क्या होता है दोस्तों, तापमान में परिवर्तन अर्थात DeltaT, और इनटू में क्या होता है, प्रारंभिक लंबाई मतलब कि एल नॉट. ये होता है रेखीय प्रसार गुणांक किसी भी आयताकार लंबी शीट का। ठीक है, तो इस स्थिति में लंबाई के लिए यह क्या था, रेखीय प्रसार गुणांक था। अब बात करते हैं दोस्तों इसी प्रकार से इसको समीकरण क्रमांक एक नाम दे दिया जाए तो दोस्तों अब इस आयताकार शीट के लिए जो बीटा हो जाएगा उसे भी कुछ इस प्रकार से प्रदर्शित किया जाएगा। तो बीटा होता है ए डैश माइनस में ए नॉट के बटे में प्रारंभिक जो हमारा क्षेत्रफल था वह इंटू डेल्टा ऑफ टी। जहाँ पे दोस्तों अगर आप DeltaT देखें तो DeltaT क्या होता है हमारे पास में, यह होता है T T minus zero degree C, क्योंकि देखिए पहला जो हमारे पास में प्रारंभिक जो तापमान था वह शून्य डिग्री सेल्सियस था, फिर कितना हो गया टी डिग्री सेल्सियस। तो DeltaT का मान जनरली टी के बराबर ही प्राप्त होता है। ठीक है, इसलिए इतना आप टेंशन ना, ना लीजिएगा। आगे इसको हल करते हैं तो आप समझ जाएँगे कि क्या हो रहा है। ठीक है, इसको हम समीकरण क्रमांक क्या नाम दे देते हैं, दो नाम दे देते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं दोस्तों फिर से इसी आयताकार शीट से जिसके पास में लंबाई और चौड़ाई दी गई थी। ठीक है, तो इस आयताकार शीट की लंबाई पहले कितनी थी दोस्तों, एल नॉट थी, फिर लंबाई इसकी एल डैश हो गई। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, एल डैश को क्या लिखा जा सकता है यहाँ पर, प्रारंभिक लंबाई कितनी थी हमारे पास में एल नॉट, फिर लंबाई एल नॉट से बढ़कर के एल डैश हो गई। इसी प्रकार से यहाँ पर चौड़ाई दोस्तों पहले थी बी नॉट और बी नॉट से बढ़कर फिर कितनी हो गई बी डैश। ये जीरो डिग्री सेल्सियस पर से कितना टी डिग्री सेल्सियस पर करने पर, और इसी प्रकार यह भी जीरो डिग्री सेल्सियस से टी डिग्री सेल्सियस करने पर।
तो अब क्या हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों, अब हमें जो एल डैश का वैल्यू प्राप्त हुआ, अर्थात हमारी जो प्रारंभिक लंबाई से परिवर्तन कितना आएगा, एल डैश को आप क्या लिख सकते हैं, एल डैश को आप लिख सकते हैं क्या, L naught into one plus alpha delta T. किससे लिख सकते हैं आप, यह समीकरण क्रमांक आप एक से लिख सकते हैं। एल डैश का मान जब आप हल करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यह मिल जाएगा दोस्तों L dash is equals to L naught one plus alpha delta T. यह किसके लिए, यह आयताकार शीट की लंबाई के लिए, क्योंकि चूंकि यह रेखीय प्रसार गुणांक के रूप में लंबाई निकाल रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर दोस्तों हमने क्या किया है, एल सिंबल यूज किया है, ठीक है। तो समीकरण क्रमांक एक को सहारा लेते हुए इसी प्रकार आप बी को जब हल करेंगे तो आपके पास में बी डैश का जो वैल्यू मिलेगा वो कितना मिलेगा, B naught one plus alpha delta T, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास में अब समीकरण क्रमांक दो, क्योंकि दोस्तों यह जो है वह क्या है हमारे पास में, हमें टी डिग्री सी तापमान पर जो लंबाई और चौड़ाई है उनके मान प्राप्त हो चुके हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या किया जा सकता है, हम जानते हैं कि, ठीक है, तो यहाँ लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, हम जानते हैं कि जो क्षेत्रफल होगा प्रारंभ में, मतलब शून्य डिग्री सी पर जो क्षेत्रफल है वह क्या है, ए है। तो ए क्या हो जाएगा, लंबाई गुणित चौड़ाई, मतलब एल इंटू बी नॉट, ठीक है, L naught into B naught. इसको समीकरण क्रमांक हम लोग दो नाम दे देते हैं, तीन नाम दे देते हैं। अब इसके बाद आगे देखेंगे दोस्तों, तो अब जीरो डिग्री के बाद में टी डिग्री सेल्सियस पर अब हमारी जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ए डैश हो जाएगा, ठीक है। तो ए डैश का जो वैल्यू आ जाएगा वो किसके बराबर आ जाएगा, एल डैश बी डैश के बराबर। परंतु एल डैश और बी डैश को हम इसको दोस्तों यहाँ से लिख दे तो एल डैश की वैल्यू क्या है, L naught one plus alpha delta T, और बी डैश की वैल्यू है B naught one plus alpha delta T. तो यहाँ से क्या करेंगे, ये दोनों ही वैल्यू पुट कर देंगे तो हमें ए डैश का मान प्राप्त हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, क्षेत्रीय दोस्तों हमें क्षेत्र प्रसार गुणांक और रैखिक प्रसार गुणांक एक आयताकार शीट के लिए याद करना है। अतः यहाँ पे क्षेत्रफल ए डैश का मान ज्ञात करेंगे तो यह होता है एल डैश बी डैश बराबरी से एल डैश मतलब L naught one plus alpha delta T, और साथ ही साथ अब यहाँ पर क्या हो जाएगा बी नॉट, ठीक है, और ये हो जाएगा one plus alpha delta T, ठीक है। अब यहाँ पे इनका साधारण तरीके से गुना कर लीजिए तो ये हो जाएगा दोस्तों एल नॉट बी नॉट बाहर और ये हो जाएगा one plus alpha delta T. यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दीजिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा एल नॉट बी नॉट, यह हो जाएगा one plus alpha square delta T का square plus two alpha delta T, कैसे, ए प्लस बी के पूरे के वर्ग के फॉर्मूले से, ठीक है, जो किसके बराबर होता है, ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी।
अब यहाँ से आगे इसको हल करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ए डैश जो है, उसमें आप लिख सकते हैं एल नॉट बी नॉट चूँकि दोस्तों ये जो alpha स्क्वायर और DeltaT का स्क्वायर है टी डिग्री तापमान में परिवर्तन करने के बाद में रेखीय प्रसार गुणांक का मान कैसा होता है? बहुत कम होता है, ठीक है? और इसका वर्ग कर दिया जाए तो इसका मान दोस्तों बहुत ही अत्यधिक कम हो जाता है, बहुत ज़्यादा कम। चूँकि यहाँ पर तापमान है, उसका मान भी कैसा होता है कम तो इसके कारण आप क्या कर सकते हैं, alpha स्क्वायर और DeltaT का स्क्वायर, इसका मान बहुत कम होने के कारण इसको क्या मान लेते हैं आप, लगभग नगण्य मान लिया जाए या ज़ीरो के बराबर मान लिया जाए तो यहाँ से अब आपके पास में क्या बचेगा, L naught B naught one plus two alpha delta T, ठीक है। तो ये आपके पास में जो आपको मिला है यह क्या है दोस्तों, यह आपको प्राप्त हुआ है जो टी डिग्री सेल्सियस पर क्षेत्रफल था, ठीक है। तो टी डिग्री सेल्सियस पर पूरे पृष्ठ का, पूरी आयताकार शीट का क्षेत्रफल प्राप्त हुआ है। क्योंकि अभी आपको बताया समीकरण क्रमांक तीन से कि ए है हमारा A L naught into B naught, तो आप समीकरण क्रमांक तीन से यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, समीकरण क्रमांक तीन से आप यहाँ लिख सकते हैं ए डैश जो प्राप्त हुआ है वो किसके बराबर है, वह A into one plus two alpha delta T के। तो यहाँ से क्या करेंगे आप दोस्तों, ए डैश जो है हमें क्या मिला है, ए डैश हमें प्राप्त हुआ है, ठीक है, किसके बराबर, A plus two A alpha delta T के। क्या आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, आप यहाँ से कर दीजिए कुछ इस प्रकार से, A minus of A is equals to two A alpha delta T. तो यहाँ से जब आप ए डैश माइनस ए के बटे में क्या लिखेंगे दोस्तों, आप लिखेंगे ए इंटू DeltaT बराबरी से टू alpha. तो चूंकि दोस्तों यहाँ पे ए डैश माइनस ए क्या परि मतलब क्या दर्शा रहा है, यह क्षेत्रफल में परिवर्तन दर्शा रहा है। मतलब यह है कि आप ऊपर देखिए कि हमारी जो आयताकार शीट थी, ठीक है, तो पहले आयताकार शीट थी, इसका क्षेत्रफल यहाँ पर ए इज इक्वल्स टू क्या था, एल नॉट बी नॉट, ठीक है। परंतु टी डिग्री सेल्सियस पर अर्थात तापमान बढ़ाने पर अब इसका नया क्षेत्रफल क्या मिला है, ए बराबर से हमें ए डैश बराबर से प्राप्त हुआ है L dash into B dash. चूंकि अब हमें क्या करना है, यहाँ पे क्षेत्रफल में परिवर्तन अर्थात DeltaA ज्ञात करना है, तो वो क्या हो जाएगा, हमें जो टी डिग्री सेल्सियस पर क्षेत्रफल प्राप्त हुआ है उसमें से क्या कर देंगे, जो हमारा प्रारंभिक क्षेत्रफल था अर्थात ए, उसे घटा देंगे, ठीक है। तो ये हमें क्या मिल जाएगा, क्षेत्रफल में कुल परिवर्तन। तो यहाँ से अब हम क्या कर सकते हैं, ए डैश माइनस ए, ये क्या है, क्षेत्रफल में परिवर्तन, जब ताप क्या कर दिया गया है, जीरो डिग्री सेल्सियस से टी डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ पे आप ए डैश माइनस ए को डेल्टा ऑफ ए लिख सकते हैं, के बटे में ए Into delta T is equals to two alpha. तो यहाँ पे दोस्तों अभी आपको बताया था रेखीय प्रसार गुणांक की परिभाषा से समीकरण क्रमांक आप कह सकते हैं दो से। क्या स्पष्ट है? समीकरण क्रमांक दो से स्पष्ट है कि बी बरा, बीटा बराबर से क्या होता है, जो टी डिग्री सी पर प्राप्त क्षेत्रफल में से प्रारंभिक क्षेत्रफल घटा दीजिए, उसके बटे में जो प्रारंभिक क्षेत्रफल है इनटू ताप में परिवर्तन। या आप इसको क्या लिख सकते हैं, आप इसको लिख सकते हैं DeltaA के बटे में A delta T is equals to two alpha या बीटा बराबरी से क्या मिल गया आपको, टू alpha मिल गया। तो ये जो आपको वैल्यू या मान प्राप्त हुआ है, ठीक है, इसे क्या कहा जा सकता है, इसे कहा जा सकता है कि दोस्तों क्षेत्रीय प्रसार गुणांक जो होता है वह रेखीय प्रसार गुणांक alpha का क्या होता है, दुगना होता है, और यही हमें सिद्ध करना था प्रश्न के अनुसार। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।